तो दोस्तो थम्नेल देखकर तो आप सभी लोग समझी गए होंगे कि ये वीडियो किस टॉपिक पे रहने वाली है जी हाँ दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं बीजीमाई एंड पब्जीमोयल के पाँच ऐसे हीडन सिक्रेट सेटिंग्स के बारे में जिनके बारे में हो सकता है आप में से काफी सारे बंदों को ना पता हो और ऐसा भी हो सकता है कि सायद कुछ बंदों को इन सेटिंग्स के बारे में पहले से ही पता हो लेकिन उनको इसका प्रॉपर यूज़ करने का तरीका ना पता हो सो गाइस मैं तो रिकोमेंड करूँगा कि आप पहले इन सेटिंग्स को ध्यान से देख लो और समझ लो क्योंकि अगर आप ये सेटिंग्स को समझ लेते हो नो दोस्तो तो इन सेटिंग्स को समझने का बाद आपका गेमपले आप बहुती ज़्यादा हद तक इंप्रूव कर सकते हो और जिसके बाद आपका gameplay बहुत ज़्यादा better हो जाएगा और आप पहले से बहुत ज़्यादा बढ़िया खेल पाऊगे So guys without wasting any more time आया फटा फट से करते हैं वीडियो को start और दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आये हो तो वीडियो को like कर दो चैनल को subscribe कर दो और below like को all पर कर दो इससे क्या होगा कि मेरे सारे वीडियो से निटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुच जाएंगे तो जो हमारी पहली setting होने वाली है दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपको आज आनाई बेजमाई के setting में और setting में आने के बाद दोस्तों यहाँ पर right side में आपको एक option दीखेगा customize buttons अब इस पर click करके आपको यहाँ से वाले layout को select कर लेना है जिसका use करके आप gameplay करते हो तो layout को select करने के बाद अब यहाँ पर आपको दो fire button शोर है दोस्तों एक right में और एक screen के left में तो जो हमारा screen का right ओला fire button है दोस्तों जब आप इस पर tap करते हो और tap करने के बाद जब अपने finger को यहाँ वाँ ड्रैक करते हो तो आपका पूरा screen यहाँ से वाँ मूव होता है और यहीं पर जब मैं left side ओले fire button पर click करके अपने finger को drag करता हूं यहाँ वाँ तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो कि यहाँ पर कोई भी camera rotation नहीं हो रहा है यानि कि यहाँ पर हमें कोई भी camera rotation देखने को नहीं मिल रहा तो दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है कि आपको simply आज नहीं control layout में और control layout में आने के बाद दोस्तों यहाँ पर जो आपका right side ओले fire button है इस पर click करना है और click करने के बाद यहाँ से इसकी size आपको छोटी कर लेनी है और यहीं पर दोस्तों आपको एक और option देखने को मिल hide and disable तो दोस्तों यहाँ पर इसको click करके आपको right side ओले fire button को hide और disable कर देना है और इसके बाद इसको आप इस तरह से arrange कर लेना जिसके बाद आप जब भी किसी enemy पर fire करोगे तो आपका scope ज़्यादा move नहीं करेगा और आपका aim का accuracy और भी ज़्यादा improve हो जाएगा और अब जो हमारी second setting है दोस्तों उसका नाम है quick scope switch अब ऐसे में दोस्तों जब भी आप किसी से long range fight ले रहे होते हो और अचानक आपको short range fight लेनी पड़ जाए तो short range fight के लिए आप 6x, 4x या फिर 3x तो यूज़ करने सकते हो दोस्तों तो इसमें आपको जगत बढ़ने वाली red dot की या फिर 2x की और जब आप red dot फिर 2x से अपने scope को change करने जाते हो दोस्तों तो आप जब भी back पर tap करते हो तो back पर tap करने के बाद आपकी जो भी right side की आदी screen के वो पूरी screen का view block हो जाता है तो ऐसे में अगर कोई enemy right side से आता भी है न दोस्तों तो आपको अपने screen पे कु time consume होगा यहाँ पर आपका बहुत ज्यादा time waste होगा तो यहाँ पर जो भी आपका time consume हो रहा है दोस्तों उसको बचाने के लिए आपको क्या करना है कि setting में आ जाना है और setting में आने के बाद basic control में जब आप अपने screen को थोड़ा सा उपर scroll करें न दोस्तों तो यहाँ पर आप time का use करके दोस्तों आप यहां से बहुत ही easily अपने scope को change कर पाऊगे बदल पाऊगे और इसके लिए आपको बैग वाले icon पर tap करने की कोई भी जूरत नहीं पड़ेगी और इसको use करने का बाद दोस्तों आपका यहाँ पर बहुत ही जड़ा time save होने वाला है और अब जो हमा आप पर molly या फिर grenade throw करना है और कई बार तो ऐसे भी हो जाता है दोस्तों कि जब आप molly enemy पर throw करने के लिए aim करते हो तो आपके उपर ही गिर जाती है या फिर अगर आप grenade किसी बंदे पर करने जाते हो तो आपके आतमी फट जाता है तो ऐसी गलतियों से बचने के लिए द दिया है so throwable trajectory line तो अगर आपकी यहली setting disable है न दोस्तों तो यहां से इसको enable कर लो अब इससे क्या होगा कि जब भी आप अपने हाथ में grenade लोग है तो grenade को cook करने से पहले ही आपके सामने इस तरह का white line आ जाएगा जिससे आपको पता चल जाएगा grenade throw करने से पहले ही कि आप अगर aim करते हो तो आपका grenade कहाँ पर जाने वाला है यानि कि दोस्तों इससे आपका जो grenade है वो prebook हो जाता है और इससे आपको पहली पता चल जाएगा कि आपका grenade कहाँ पर जाने वाला है और जब आप अपने pin को खिचोगे तो यहाँ पर यह जो white line इने ये red line में convert हो जाएगी और आपका timer start हो जाएगा तो यह वाले setting को enable करने के लिए दोस्तों आपको आ जाना है advanced control में और यहाँ पर आने के बाद अपने screen को निचे के तरफ scroll करना है और यहाँ पर आपको एक option दिखेगा so throwable trajectory line तो यहाँ से आपको यह वाले setting को enable कर लेना ह और अब जो हमारी अगली setting है दोस्तों उसका नाम है block site warning अब इसमें क्या होता है कि जब भी आप किसी वाल के पास खड़े होते हो या फिर आप किसी cover के अंडर खड़े होते हो दोस्तों तो आपके सामने इस तरह का red circle बनके आ जाता है और यह red mark से आपको पता चल जाता है दोस्तों कि यहाँ पर आपकी जो भी firing होने वाली है वो fake firing होने वाली है यानि कि आपको जो भी bullets है वो wall से या फिर cover से टकराने वाले है और वो आपके bullets enemy को नहीं लगने वाले है और यहाँ पर आपको कोई भी crosshair shown नहीं होने वाला है तो इसके लिए आपको आजाना है setting में और setting में आने का बाद दोस्तो आपको आजना है advanced control में और advanced control में आने का बाद अपने screen को निचे के तरफ scroll करना फिर यहाँ पर आपको एक option देखने को मिल जाएगा block sight warning अगर आपके setting by default disable है न दोस्तो तो इसको आपको enable कर लेना है जब आप इसको enable कर लोगे तो जब भी आपकी से cover के under से fight लोगे और जहाँ पर आपका bullets enemy को नहीं लगने वाला है वो आपके screen पर इस तरह का red circle mark show होने लगेगा जिससे आपको पता चल जाएगा कि आपकी यहाँ पर जो भी firing होने वाली है वो fake fire होने वाली है और आपके कोई भी bullets enemy को नहीं लगने वाले है और अब जो हमारी last वाली setting होने वाली है दोस्तो वो होने वाली है map को लेकर अब यह भी setting दोस्तो आपकी scope वाली setting के तरह similar है तो इसमें भी जब भी आप map को open करते हो location set करने के लिए कि आपको कहाँ पर जाना है या फिर location mark करने के लिए तो आपकी जो half screen है वो block हो जाती है जिससे आपका जो आदे screen का view है वो आपको show नहीं होता है और जब आप map को open करके location set कर रहे होतो तो ऐसे में कई बर क्या होता है दोस्तो कि कोई enemy आकर हमारी पेटी बना कर चला जाता है अब यहाँ पर आपको तो aim करने के कोई मोगा मिला ही नहीं क्योंकि आपने map open किया हुआ था और map open करने के वज़े से आपको enemy दिखा ही नहीं जिसके वज़े से आप उसको competitive नहीं कर पाए और उसने बहुती easily आपको मार दिया अब map को लेकर bgmi and pubg mobile में एक setting प्रवाइड की गई है जिसके बारे में बहुत सारे बंदों को नहीं पता है और मुझे पता है दोस्तो कि आपको भी यह setting के बारे में नहीं पता होगा तो इसके लिए आपको आ जाने setting में और setting में आने का बाद आपको आ जाना है advanced control में अब advanced control में जब आप अपने screen को नीचे के तरफ scroll करेगे दोस्तों तो यहाँ पर आपको एक option दिखेगा hold to open map अगर आपकी यह वाली setting disable है दोस्तों तो इसको आपको यहाँ से enable कर लेना है और जब आप इसको enable कर लोगे तो जब भी आप map पे tap करेगे ना दोस्तों तो आपका map open हो जाएगा और जैसी आप अपनी finger map पे से हटा लोगे तो आपका map automatic close हो जाएगा जिससे आपका जो time है यहाँ पर जो consume होता है वो बहुती ज़्यादा save होने वाला है और आप किसी भी बंदे से direct fight ले सकते हो तो आज की वीडियो में बस इतना ही और आपको इसमें से कौन सी setting सबसे ज़्यादा बढ़िया लगी दोस्तों नीचे comment box में जरूर बता देना तो मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और ने टिप्स और ट्रिक्स के साथ तब तक लिए टाटा गुड़बाई एंड टेक केर